हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं BULLISH SPIKE CANDLES के बारे में। इस कैंडल को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे और इसके बेसिस पे हम क्या ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। जैसा कि आपको नाम से थोड़ा बहुत आइडिया मिल गया होगा, इसके नाम के पीछे बुलिश लगा हुआ, मतलब ये काफ़ी हद तक हमें क्या इंडिकेट करेगा, ये हमें BULLISH MOMENTUM को EARLY IDENTIFY करने में हेल्प करेगा। तो चलिए हम BULLISH SPIKE CANDLES के बेसिस पे हम BULLISH MOMENTUM को काफ़ी अर्ली कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं, कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, वो हम समझते हैं। तो यहाँ पे आपको ये जो कैंडल दिख रहा है यही है आपका BULLISH SPIKE CANDLE। अब इसका फॉर्मेशन कहाँ पे होना चाहिए तब इसका इंपॉर्टेंस है, कहीं पे भी फॉर्म हो जाए तब इसका इंपॉर्टेंस ज़्यादा नहीं रहता। तो सबसे पहले प्राइस आपका ऊपर से नीचे आना चाहिए, यानी डाउन ट्रेंड के बाद अगर इसका फॉर्मेशन हो रहा है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद आप ट्रेंड रिवर्सल यानी बुलिश और अपसाइड मूव की उम्मीद कर सकते हैं। उसके बाद हम BULLISH SPIKE CANDLE को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको स्पाइक का मतलब है कि टेल या फिर विक देखने को मिलेगा, और यहाँ पे स्पाइक किस तरफ होना चाहिए, यानी यहाँ पे स्पाइक आपका बॉटम में होना चाहिए तभी इसका इंपॉर्टेंस है। अगर ऊपर में भी स्पाइक देखने को मिलता है तो इसका ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाएगा, यानी नीचे में यहाँ पे हमें लॉन्ग विक या फिर लॉन्ग टेल दिखना चाहिए बॉटम में। पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है जिसके जरिए आप इस कैंडल को आइडेंटिफाई कर सकते हो। दूसरा कि इसका बॉडी साइज ज़्यादा बिग नहीं होना चाहिए, एक लिमिटेड साइज में बॉडी साइज होना चाहिए। और तीसरा कि ऊपर में ज़्यादा बड़ा टेल नहीं होना चाहिए, इतना साइज का टेल है ऊपर में तो चलेगा, इससे ज़्यादा बिग साइज का टेल नहीं होना चाहिए। अगर आपका इस साइज का ऊपर में भी टेल हो जाता है तो फिर ये BULLISH SPIKE CANDLE नहीं बनेगा, इसको हम इग्नोर कर देंगे और हम अपना जो रिसर्च वर्क है यहीं पे ख़त्म कर देंगे, इसके आगे नहीं बढ़ेंगे। तो अगर ये सारे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करता है तो हमें देखना है कि यहाँ पे कोई सपोर्ट लेवल है या नहीं इसके आसपास। इसके आसपास सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है, सपोर्ट लेवल का होना बहुत ज़रूरी है, जिसको हम लोग की लेवल बोल सकते हैं या फिर क्रूशियल लेवल भी बोल सकते हैं। उसके बाद अब इसके बेसिस पे हम क्या ट्रेड इनिशिएट करेंगे, ये सारा कुछ आइडेंटिफाई करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाइंग अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई करेंगे। अब हमें बाइंग यहाँ पे कब करना और कैसे करना, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सपोर्ट लेवल मार्क करेंगे। अगर कैंडल का हाई सपोर्ट लेवल से ऊपर है तो इस कैंडल के हाई को मार्क करेंगे और जैसे ही प्राइस इस कैंडल को हाई के ब्रेक करके ऊपर निकलेगा वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा बन जाएगा यहाँ पे एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे हम जो एंट्री लेंगे वो बाई साइड की तरफ यानी अप साइड की तरफ जाने के लिए यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। और ये हमें क्या फाइंड करके देगा, ये हमें BULLISH MOMENTUM फाइंड करके देगा। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आएंगे, लेकिन चार्ट पे आने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये सब भी आपका BULLISH SPIKE CANDLE है डिफरेंट तरीके का। अब यहाँ पे देख सकते हैं कुछ कैंडल में हमें अपसाइड में टेल भी देखने को मिल रहा है, लेकिन ज़्यादा बिग टेल नहीं है, इतना बड़ा टेल चलेगा। लेकिन इन सब में कॉमन क्या है, इन सब में हमें long wick long tail at the bottom सब में हमें देखने को मिल रहा है। नीचे में आपको long tail at the bottom clear cut आपको देखने को मिल जाएगा और किसी किसी में ऊपर में भी आपको छोटा छोटा टेल देखने को मिल जाएगा, उस पर हमें ज़्यादा फोकस नहीं करना है। अब ये सारा कैंडल का फॉर्मेशन अगर किसी क्रूशियल सपोर्ट लेवल के पास होता है तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद हम मार्केट को रिवर्सल लेता देखेंगे और प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाता हुआ दिखेगा। तो उसके बाद हमें क्या फाइंड करना, उसके बाद हमें बुल साइड की तरफ यानी अप साइड की तरफ एंट्री फाइंड करना है और उसके साथ साथ हमें यहाँ पे एसएल और फिर हमें अपना टारगेट प्राइस भी फाइंड करना है। तो इसके लिए हम चार्ट पे चलते हैं और इन सबको हम कैसे फाइंड कर सकते हैं वो भी हम समझते हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट समझने के बाद हमें एंट्री टारगेट एसएल भी आइडेंटिफाई करने आना चाहिए। अगर हम इन सबको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, जो हमें कॉन्सेप्ट पता उसका कोई मतलब नहीं बनता है। तो चलिए चार्ट पे चल के इसको और डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और देख सकते हैं ये आपका बजाज इलेक्ट्रिकल का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके आपको डाउट हो रहा होगा, तो यहाँ पे आप टाइम फ्रेम डेली या फिर आवरली यूज कर सकते हैं, उससे नीचे नहीं जाना, क्योंकि उससे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे हमें कैंडल को आइडेंटिफाई करना और कैंडल में हमें उतना मैच्योरिटी देखने को नहीं मिलेगा, फिर आपको वो बहुत ज़्यादा फॉल्स सिग्नल या फिर TRAP में फंसा सकता है। इसलिए हमें ज़्यादा नीचे टाइम फ्रेम में नहीं जाना, आप आवरली टाइम फ्रेम तक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम एक क्रूशियल लेवल को आइडेंटिफाई किया जो कि आपका मल्टी मंथ सपोर्ट लेवल है। देख सकते हैं ये आपका मल्टी मंथ सपोर्ट लेवल है, इसको हमने सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लिया। अब दूसरा काम क्या करना, हमें BULLISH SPIKE CANDLE को आइडेंटिफाई करना, जो कि हमने पहले से ही इस सबको आइडेंटिफाई करके रखा है। आप देख सकते हैं ये जो कैंडल है ये आपका एक परफेक्ट BULLISH SPIKE CANDLE है। अब यहाँ पे एक और चीज ध्यान देना है कि कैंडल का कलर आपका रेड और ग्रीन कुछ भी हो सकता है, कैंडल कलर से हमें कोई मतलब नहीं है। कैंडल कलर चाहे रेड हो चाहे ग्रीन हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। कैरेक्टरिस्टिक्स बस मिलना चाहिए, कैरेक्टरिस्टिक्स अगर मिलता है, कैरेक्टरिस्टिक्स अगर सिमिलर है तो उसके बेसिस पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं और वो हमें रिवर्सल यानी बुल साइड की तरफ जो मोमेंटम आने वाला है उसको EARLY IDENTIFY करने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में हमें लॉन्ग टेल देखने को मिल रहा है, तो नीचे में हमें लॉन्ग टेल देखने को मिल गया और ऊपर में छोटा सा टेल है जिसको हम इग्नोर कर सकते हैं। बॉडी साइज भी काफ़ी छोटा सा है, मतलब जो कैरेक्टरिस्टिक्स था, जो क्राइटेरिया था, उस सारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा है और ये आपका डाउन ट्रेंड के बाद फॉर्म हो रहा है। मतलब इसके बाद क्या आने वाला है, इसके बाद आपका BULLISH MOMENTUM आने वाला है।
तो यहाँ पे हमने BULLISH MOMENTUM को काफ़ी EARLY IDENTIFY कर लिया। अब यहाँ पे हमें एंट्री कहाँ पे लेना है, तो मैंने आपको बताया था कि अगर इसका हाई जो मेरा की लेवल है, जो सपोर्ट लेवल है, उससे ऊपर हो तो उसके हाई को ब्रेक होने का वेट करेंगे। अब देखिए इसका हाई आपका ये लेवल है, तो ये कैंडल इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर गया, यानी इस लेवल पे हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। जो यहाँ पे हम बाई करेंगे वो बाइंग लेवल जो मेरा बनेगा लगभग 927 के आसपास बनेगा। और ये जो चार्ट है बजाज इलेक्ट्रिकल चार्ट है, जिसमें हम 927 के लेवल पे यहाँ पे हम बाई पोजीशंस इनिशिएट कर रहे हैं। उसके बाद प्राइस देख सकते हैं अगले दो कैंडल में ही ऊपर गया है, और जो हमारा यहाँ पे फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा, प्रीवियस स्विंग लो की बात करें तो इस लेवल करीब है, ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस हो जाएगा लगभग आपका 1025 का, यानी जहां पे हमने बाई किया था वहां से भी प्राइस लगभग आपका 100 पॉइंट के करीब अपसाइड मूव दिखाया। 100 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे आपका आसानी से 10% से ज़्यादा का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखाया। और 10% का प्रॉफिट आपको कितने दिनों में मिला है, 10% का प्रॉफिट मिला है सिर्फ आपका इस दिन तो आपने एंट्री लिया है, one two two to three trading sessions में आपको 10% का प्रॉफिट मिल गया, जो कि छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं होता, बिग प्रॉफिट होता है। यहाँ पे हम प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं, या फिर इसके बाद चाहो तो आप अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वाला जो फॉर्मूला है उसको भी आप यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। तो देख सकते हो इसके जरिए हमने BULLISH MOMENTUM को काफ़ी EARLY IDENTIFY किया। अगर ये चीज़ नहीं रहता तो हमने BULLISH MOMENTUM को कब आइडेंटिफाई करते हैं, ये कैंडल ब्रेकआउट देने के बाद हम BULLISH MOMENTUM को आइडेंटिफाई करते हैं इस कैंडल पे, और अगर आप इस कैंडल पे बाई करते तो आप यहाँ पे TRAP में काफ़ी हद तक फंस सकते थे, क्योंकि प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके कभी ऊपर नहीं गया, नीचे आया, और जो भी आप स्टॉप लॉस यहाँ पे भी लगाते हैं तो ये आपके एसएल को हिट कर देता। तो उससे पहले यहाँ पे हम जो TRAP था उससे भी बच गए और हमने यहाँ पे प्रॉफिट भी बना लिया, काफ़ी पहले एंट्री लेके और काफ़ी पहले हमने प्रॉफिट बना लिया। अब उसके बाद दोबारा आपका सेम कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, long tail at the bottom, body size छोटा, ऊपर में छोटा सा टेल है, और ये आपका डाउन ट्रेंड के बाद फॉर्मेशन हुआ और ऊपर से क्रूशियल लेवल के पास फॉर्मेशन हुआ, यानी ये आपका जो क्रूशियल सपोर्ट लेवल है उसी के पास ये आपका फॉर्म किया है। तो इसके बाद में हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे और सपोर्ट लेवल इससे नीचे, इसका हाई इससे ऊपर है, तो इसके हाई को ब्रेक होने का वेट करेंगे। इसका हाई अगला कैंडल ब्रेक किया तो इस लेवल में मेरा एंट्री हो जाएगा और एंट्री जो होगा वो लगभग आपका 910 के करीब यहाँ पे हमारा एंट्री होगा। फिर हमारा पहला टारगेट प्राइस जो इस लेवल पे था 1025, ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस बनेगा। और उसके बाद सेकंड टारगेट प्राइस चाहो तो आप यहाँ पे 1075 पे भी रख सकते हो। तो यहाँ पे भी हमें लगभग आपका 12% का रिटर्न आसानी से मिलता हुआ दिखा। पहला टारगेट प्राइस, दूसरा टारगेट प्राइस ले तो यहाँ पे आपको 15% का भी रिटर्न आसानी से मिल जाएगा। तो देख सकते हैं सिर्फ एक कैंडल के बेसिस पे हम कैसे जो BULLISH MOMENTUM आने वाला उसको काफी अर्ली हम प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं। अब इस कैंडल के पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, थोड़ा बहुत आपको ये भी समझना जरूरी है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस आपका नीचे आ रहा और इस पूरे एरिया में जो सेलर्स हैं उनका दबदबा है, मतलब सेलर्स मार्केट को कंट्रोल किए हुए हैं। अब क्या हुआ, सेलर्स अपना दबदबा कायम किए हुए थे और प्राइस यहाँ पे नीचे तक आया था। और यहाँ पे जो हमने की लेवल आइडेंटिफाई किया, इसके नीचे किसका एरिया है, इसके नीचे आपका बायर्स का इलाका आ जाता है, बायर्स का घर आ जाता है। अब बायर्स के घर में क्या, कौन एंट्री किया, सेलर्स एंट्री किया, सेलर्स उसका दुश्मन होता है। तो क्या किया, वो यहाँ से इसको धकेला है पीछे, यानी ये भी यहाँ से अटैक करके, तो ये भी यहाँ पे इसको पीछे धकेला है और सेलर्स को उसके घर तक धकेल दिया है। मतलब बायर्स अपने इलाके से दम दिखाना स्टार्ट किया और सेलर्स के इलाके तक जाके दम दिखाया है। That means to यहाँ पे जो बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और सेलर्स यहाँ पे क्या हुए, यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो कमजोर हो गए, वो वीक हो गए हैं। अब जैसे ही सेलर्स कमजोर हुए, बायर्स स्ट्रांग हुआ, क्या होगा, बायर्स मार्केट को कंट्रोल करेगा और यहाँ पे बायर्स ने मार्केट को कंट्रोल किया और जैसे ही बायर्स ने मार्केट को कंट्रोल किया, क्या होगा, मार्केट आपका अपसाइड की तरफ जाएगा। तो हमने जो स्ट्रांग है उसका साथ दिया, यानी हम स्ट्रांग की तरफ गए और वो हमें प्रॉफिट बना के दिया है। और उसके बाद आपका यहाँ पे भी वही सेम कॉन्सेप्ट दोहराया गया है, सेलर्स कमजोर हुए, बायर्स स्ट्रांग हुआ है, बायर्स के इलाके में वापस से सेलर्स आ गया, फिर उसको धकेल के वापस किया और यहाँ से प्राइस आपका फिर अपसाइड की तरफ निकला है। तो इस तरह का एग्जाम्पल बहुत देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं हम अदानी पोर्ट्स के डेली चार्ट पे आ रहे हैं। हम यहाँ पे सारा एग्जाम्पल डेली चार्ट में लिए क्योंकि डेली चार्ट में हमें अच्छा खासा मैच्योरिटी लेवल देखने को मिलता है कैंडल्स में और हमें यहाँ पे वही चाहिए होता है। अब देख सकते हैं यहाँ पे भी आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे। एक जो पहला सटीक एग्जाम्पल है यहाँ पे, ये भी सपोर्ट लेवल के पास फॉर्म हो रहा है, long tail at the bottom form कर रहा है, ऊपर में छोटा सा टेल है, मतलब यहाँ पे भी जो सेलर्स हैं वो एग्जॉस्टेड दिख रहे हैं, उनमें कमजोरी दिख रहा है, बायर्स अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है और जैसे बायर्स ने अपना स्ट्रेंथ गेन किया, इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला, प्राइस आपका ऑल the way पहला टारगेट प्राइस ये होगा जो कि प्रीवियस स्विंग हाई है, आसानी से हिट कर दिया है। और यहाँ पे भी लगभग आपको पाँच से दस परसेंट का प्रॉफिट इसमें आसानी से आपको बनता हुआ दिखेगा, क्योंकि ये बहुत जल्द और काफ़ी तगड़ा अपसाइड मोमेंटम दिखा था और यहाँ पे आपने काफ़ी अर्ली आइडेंटिफाई करके एंट्री लिया तो यहाँ पे आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। इस तरह के कैंडल्स आपको यहाँ पे और देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका ग्रीन कलर का कैंडल है, ये भी आपका इसी टाइप का कैंडल है जो कि मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया था। अब यहाँ पे एक और चीज़ देखना है, ये कैंडल क्या हो गया, इसमें भी बॉडी साइज छोटा है लेकिन ये आपका डोजी कैंडल है, ऊपर में भी टेल है नीचे में भी टेल है, तो इस पे हमें नहीं जाना, इस तरह का कैंडलस्टिक के बेसिस पे आपको ट्रेड नहीं करना है। बस आपको जो मैंने बताया कि कैंडलस्टिक कैसा होना चाहिए, इस तरह का कैंडलस्टिक होना चाहिए, long tail at the bottom, ऊपर में ज़्यादा बिग टेल नहीं होना चाहिए, वो हो गया तो आपका डोजी बन जाएगा, उसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो इस तरह का एग्जांपल आपको सेम स्टॉक्स में मल्टीपल मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे कैंडल का कलर रेड है, यहाँ पे हमें कैंडल के कलर से कोई मतलब नहीं है, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। अगर आपको रेड कैंडल बने इस तरह का सपोर्ट लेवल के पास तो उसके बेसिस पे बाई साइड की तरफ जाइए। रेड कैंडल जरूर है लेकिन यहाँ पे बायर्स का डोमिनेशन इंडिकेशन दे रहा है। इसके बाद भी प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया क्योंकि एंट्री हम यहीं पे लेंगे और प्राइस आपका ऑल द वे काफ़ी ऊपर तक गया, प्रॉफिट दिया है। तो इस तरह का एग्जांपल हम और भी देख सकते हैं। हम एक्सिस बैंक के डेली चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं इस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिला है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिला है, सेम कॉन्सेप्ट है, सब कुछ सेम है। इसके बाद हम यहाँ पे एंट्री लेंगे और प्राइस आपका ज़बरदस्त ऊपर गया। यहाँ पे भी हम इसके बाद इस लेवल पे एंट्री लेंगे और प्राइस आपका काफ़ी ऊपर तक गया। यहाँ पे बिग बिग प्रॉफिट मिलता है, बहुत जल्दी मिलता है। यहाँ पे 5 से 10% प्रॉफिट तो कॉमन है, आप इसके लिए आसानी से जा सकते हैं और सिर्फ आपको कुछ दिनों में ये सारा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाता है। फिर अगर आप इन्फोसिस के डेली चार्ट पे आएंगे तो यहाँ पे आपको और भी एग्जांपल देखने को मिलेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे भी एग्जांपल देखने को मिला है। तो ये सारा एग्जांपल आपको निफ्टी में भी देखने को मिलेगा, बहुत सारे स्टॉक्स में भी देखने को मिलेगा। इवन दिग्गज दिग्गज स्टॉक्स में ये कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन होता है और इसके बेसिस पर हमें अच्छा खासा पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलता है। इसी तरीके से आप यहाँ पे टाइटन में भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी आप ये कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, यहाँ पे भी इस कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। फिर ये कैंडल नहीं है, ये कैंडल क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में हमें अच्छा खासा टेल देखने को मिल रहा है, इसलिए ये कैंडल नहीं है। इसके बाद ही प्राइस ऊपर गया है लेकिन ये कैंडल नहीं है, इसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। कई बार ऊपर जा सकता है लेकिन कई बार आपको ये TRAP में फंसा सकता है। तो उम्मीद करते हैं जो कॉन्सेप्ट मैं इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश कर रहा वो कॉन्सेप्ट आप समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि इस तरह के और भी कंटेंट वाला वीडियो हम आगे भी अपलोड करेंगे। बेल आइकन दबाए रहेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा और आप उस वीडियो को मिस ना करेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।